गुद मॉर्निंग स्टूदेंट्स हाव और यू आपने कुछ सवान लेके हम उनके साथ कुछ डेकुरेटिव आइटम्स बना सकते हैं अपने घर को डेकुरेट करने के लिए और ये घर पे देखो मेरे पुराने फूल पड़े हुए थे मैंने बजार से नहीं खरीदे मिर पस ये फूल घर पे पड़े हुए थे और ये डबल साइटी टेप बस और कुछ नहीं चाहिए आपको and we are going to make decorative items what you have to do three leaves के साथ हम इसको बनाएंगे एक लीफ आपने लीफ उसको यहां रखा और ये डबल साइटी टेप आपने पर कुछ थोड़ी सी फाड़ी और आपने इसको इसके उपर यहां पर लगा दी टेप ठीक है next is दूसरी लीफ हम इसके उपर ऐसे थोड़ी सी कर्व करके ऐसे पेस्ट कर देंगे इसके उपर अब इसके उपर हम एक और step लगाएंगे ऐसे ठीक है बटा next हमने ये वाली leaf इस तरफ से ऐसे थोड़ी सी slant करके ऐसे लगा दी ठीक है अब हमने क्या किया third step क्या है हमें एक फिर छोटा सा टुकड़ा लेंगे और यह सबसे उपर हमने इसको यहाँ पे paste कर दिया ठीक है इसके उपर हमने क्या किया यह येलो वाला जो फ्लावर है इसके उपर हमने इसको ऐसे लगा दिया ठीक है एक टेप आपको चाहिए इसकी बैक साइड में नीचे paste करने के लिए इधर बस दाट सिट देखो यह रेडी हो गया मैंने और भी देखो बहुत सारे बना के रखे हुए सी यू हाब तो मेक फ्लावर्स लाइक दिस देखो सुन्दर लग रहे है ना अब हम इनको अपने डोर के उपर या कहीं पर भी हम इनको डेकॉरिट कर सकते हैं देखो बटा ठीक है टेप को हटाओ और इसको ऐसे हम डेकॉरिट कर सकते हैं यह दिखो सुन्दर लग रहे हैं आप अपने डोर पर बना लो हम इसका बंदन वार भी बना सकते हैं बंदर्वान के लिए आपको एक रिब्बन चाहिए होगा जो रिब्बन बीच में से आप इनको जोइन कर सकते हैं सुन्दर लग रहा ना अपने घर को आप ऐसी तरी के से डेकॉरिट कीजिए दो थैंक्यू धन्यवाद